लगतार जो जेडियों के नेता हैं वो ऐसा वयान दे रहे हैं जो से ये समझ में आ रहा है कि जेडियों अब जुकने वाला नहीं है केसे भे मुद्दे पार जेडियों नहीं करेगी समझोता जेडियों तीसरे नंबर की पाटी परतेवर नंबर एक का बड़ेकबार पट्ना में अध्याक्ष लालन सिंग ने दिया बयान इस वक्त के बड़ेकबार किसी के रहमत से CM नहीं है नितीश कुमार जनता के भरोसे और प्यार ने उन्हें मुख्य मंत्री बनाया है उपेंद्र कुश्वाहा ने भी BJP को उसकी हैसियत दिखाई है अपने ही कर्मों के कारण BJP की दुर्दशा हो रही है बड़ेकबार आपको बता रहे है MLC चुनाव के बाद जेडियो हुई याक्रामक इस वक्त की बड़ेकबार BJP के सामने नहीं जुकेगी जेडियो MLC चुनाव के परिणाम में जेडियो तीसरे नमबर की नहीं है लेकिन तेवर नमबर एक का है पटना में जेडियो के राश्ट्रिया द्याक शुलाला सिंग ने वयान दिया है उन्होंने कहा कि CM किसी के रहमत से नहीं बने है नतीश कुमार जनता के प्यार और उनकी क्रिपा से दियार के मुखिया है नतीश कुमार उपेंद्र कुश्वाहा ने भी BJP पर जम कर अपनी भडास निकाली और BJP पर जम कर तंच कसा है अपने ही कर्मों के कारण BJP की दुर्दशा हो रही है चानल सी चुनाओं के बाद जेन्यू आक्रा में खो चुकी है चलिए सबर पड़ा देख बातचीट के लिए हमारे साथ हमारे सयोगे नुशेट ठाकुर जुने हैं लाइफ चैट पर जुशेद आपसे एक सवाल जानना चाहेंगे आज समारों में जस तरह से जेडियों के दिगज निताओं ने BJP पर जम कर निशाना साथा किसी से छिपा नहीं और नहीं उन्होंने आप्रत्यक्ष तरीके से कुछ कहा है सीधा बयान दिया है इससे क्या समझ में आ रहा है इसका क्या तातपड़े है बिल्कुल देखिए सीधा इस बयान का तातपड़ यही निकाला जा रहा है कि जिस सरीके से पिसले अगर कुछ दिनों के घटना करम की बात करें राजनितिक तो लगतार बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार की चर्चा हो रही थी कि उनको अब बिहार से बाहर भेजने की जड़ुत है और बीजेपी के नेता भी खुल के इस बात को कह रहे थे कि अगर नितिश कुमार चाहते हैं बिहार से जाना अगर वो मुख्यमंत्री पद छोड़ के आप केंदर में जाना चाहते हैं राजय सबा जाने की बात चल लही थी उप राष्ट पती बनने की बात चल लही थी ये चर्चा है तेजो रही थी तो बीजेपी नेता भी खुल के लगातार सामने आ थे तो इस बात को कह रहे थे लेकिन जनता देल उनाइटेट की ओर से उस वक्त भी ऐसा कुछ बयान नहीं आया था और अब भी इस तरीके का कोई बयान नहीं आया है और जो आज बयान जो बड़े नेता है दिगज नेता है संसदिया बोड के अध्यक्ष उपेंद कुषवाह या फिर जेडियू के राष्टी अध्यक्ष ललन सिंग की बात करें तो दोनों ही नेताओं ने इस बात को साफ तौर पे और क्लियर सब्दों में कहा है कि मुख्यमंत्री नितिश कुमारी की अगवाई में बिहार में वो लोग काम कर रहे है और आगे भी करेंगे इस बात को खुल कर कहा है जेडियू के नेताओं ने और छोटे मोटे नेताओं ने नहीं कहा है हाँ खुद जेडियू के राष्टी अध्ठक्ष ल pyramid सिंग्ग और संसथिया अध्यक्स है के इंद्रिया और उपेन्द कुशवाहा उन्होंने इस बात को का रहे हैं रागे भी मुख्यमंतरी नितिश कुमारी टो इस बात से सम्झा जा सकता है कि जंता देल पशल के इस B normally yourself ब्यार के मुख्यान नितिश कुमारी रहेंगे और उनीक लोगाई में teng toser डीकर्टा काम करेंगे विजबें मुख्यापद पर नितिश कुमार ही रहेंगे इस बात से समझा जा रहा है निशेर एक तरफ हो जाए